হ্যালো বন্ধুরা, কেমন আছেন? আজকে আমি বানাচ্ছি মাছের পাতুরি। তাহলে চলুন বন্ধুরা, আপনাকে দেখাই মাছের পাতুরি বানানোর জন্যে আমারে কি কি দরকার হয়। हेलो फ्रेंड्स, बंगाली में इंट्रोडक्शन का मतलब आप समझ ही गए होंगे कि आज एक बंगाली डिश बनने वाली है। आज मेरे बंगाली दोस्त लोग बहुत खुश होने वाले हैं और मेरी चैनल की आज ये फर्स्ट फिश की वीडियो होगी। सो गाइस, डिश का नाम आपको पता चल गया होगा। डिश का नाम है fish paturi. इसको banana leaf में बनाया जाता है और इसमें फ्रेंड इसमें पानी का यूज़ नहीं होगा क्योंकि इसमें करी नहीं बनती है। इसके लिए हमें ज़रूरत होगी mustard सीड की। mustard सीड आप ब्लैक और येलो दो में से किसी एक को ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप येलो यूज़ करें क्योंकि जो ब्लैक वाली होती है वो थोड़ी सी कड़वी ज़्यादा होती है। जिसको mustard का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है तो वो यूज़ कर सकते हैं। और बाकी इसके लिए हमें onion, ginger garlic, green chilli और हरा धनिया का हम एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे गाइस। वैसे भी ये बंगाली डिश है, बंगाली लोगों से अच्छी कोई मछली बना सकता है नहीं, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं। बंगाली लोग मछली बहुत टेस्टी बनाते हैं और बंगाली लोगों की बातें सुनो ना, अरे इतनी मीठी मीठी बातें ना। सच कहूँ तो मिठाई में यूज़ होने वाला शुगर सिरप जो होता है ना, उससे भी मीठी, सच कह रहा हूँ। इन लोगों ने देश के लिए भी बहुत बड़े बड़े बलिदान दिए हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का नाम तो सबको पता ही है। चलो गाइस, अपनी रेसिपी पे फिर आते हैं। ये mustard को हम पेस्ट कर लेते हैं, इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाएंगे। ये स्मूथ सा पेस्ट बन के रेडी हो गया। इसको छान लेंगे गाइस हम। आज इसका जो डस्ट है उसको हम यूज़ नहीं करेंगे। उससे क्या हो जाता है कि ग्रेवी फटी फटी सी लगती है। हमें फटी ग्रेवी नहीं चाहिए, हमें चाहिए एक क्रीमी टेक्सचर की ग्रेवी। और मछली इतनी अच्छी है, उसके लिए हमें अपनी प्रिपरेशन भी अच्छी करनी है। सबसे पहले हम ले लेंगे mustard ऑयल। इसमें हम बनाया हुआ हमारा जो पेस्ट है वो पेस्ट को हम यूज़ करेंगे। और ये गया mustard paste. पहले हमने डाला था जिंजर गार्लिक, ओनियन और ग्रीन चिली का पेस्ट। अब इसमें मसाले भी डाल देते हैं। मसाले बहुत ज़्यादा इसमें डलते नहीं हैं। इसमें हमने जीरा पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली पाउडर और हल्दी पाउडर, नमक, साथ में हरा धनिया। आप सोच रहे होंगे कि ये कच्चा प्याज क्या करने के लिए डाल दिया। अरे गुरु, कच्चा प्याज आप कभी डालना और उसके बाद वो जो ग्रेवी है उसमें से जो प्याज बचते हैं ना, उसको रोटी के साथ खाना, क्या मज़ा आएगा आपको।
अब इसको मैरिनेट कर लेते हैं। मैरिनेट होने के बाद में हमें चाहिए एक सिल्वर फॉइल का पीस और उसके ऊपर में केले का पत्ता, छोटा सा सेम पीस, और उसको हम फोल्ड करके सीधे एक खाली बर्तन लेंगे, खाली बर्तन में रख के सीधे गैस पे चढ़ा देंगे। सो फ्रेंड्स, चलो अभी हम अपनी फिश को कैसे इसको हम फोल्ड करेंगे, पैक कैसे करेंगे, उसकी तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हम banana leaf जो लेके आए हैं फ्रेंड, इसको हमने थोड़ा सा आग में सेक लिया है। आग में इसको इसलिए सेका है कि अभी हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये फटेगा नहीं, टूटेगा नहीं। अभी ये सॉफ्ट हो गया थोड़ा सा, ये थोड़ा सा हल्का काला भी हो गया, जल गया, कोई बात नहीं है। ये काला हो गया मतलब इससे आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। यहाँ पे अभी हम इसमें मछली डाल के इसको फोल्ड करेंगे और बाहर से एल्यूमिनियम फॉइल पेपर से फोल्ड कर देंगे। ये सेम वैसी हमको जितनी मछलियाँ फोल्ड करनी है वैसे ही हम करेंगे। ये हो गया फोल्ड। ये अब इसको भी इसके साथ ही रख देते हैं। चलो, और सारी मछलियों को भी हम सेम तरीके से फोल्ड कर देते हैं। अभी फोल्ड हो चुका है। ये हमारा पेन है, ये खाली पेन है। हमने इसमें मछलियों को अच्छे से सेट कर दिया, ढक दिया। अब इसको रखते हैं गैस पे। ये गया गैस के ऊपर। हमारा पेन गर्म हो गया है, देखते हैं इसको। हाँ, इतनी जल्दी वैसे पलटने की ज़रूरत नहीं है, मैं फिर भी इसके अंदर एक बार चेक करके देख लेता हूँ कि कैसा हो रहा है। बहुत अच्छे से इसके अंदर स्टीम बनने लगी है। ये देखो गाइस, क्या मस्त बन रहा है एकदम। गाइस, जैसे जैसे कुकिंग मेरी आगे बढ़ रही है, मुझे आज एक बहुत फेमस मन्ना दे साहब का एक गाना याद आ रहा है, कॉफ़ी हाउस। कॉफ़ी हाउसेर से अड्डाटा अरे नहीं आज अरे नहीं, কোথায় হারিয়ে গেল সোনালি দিকে গুনছে लाल। समय मिले तो आप भी ज़रूर सुने गाइस, बहुत अच्छा लगेगा आपको। अगर समझ में ना भी आए तब भी सुने, बहुत अच्छा गाना है ये। आज मेरी वीडियो देखने के बाद कोई न कोई मेरा दोस्त बंगाली भाई दादा पक्का फोन करके मुझे बोलेंगे, और फोन करने के बाद क्या बोलेंगे पता है? राणा भाई की दारुण बनाচ্ছিস, एकदम भालो लागलो। <laughs> वैसे भी गाइस मैं आसाम में रहता हूँ तो यहाँ पे बहुत बंगाली लोग हैं और मेरे बहुत खास लोगों में से बहुत ऐसे लोग हैं जो बंगाली लोग हैं, मेरे दिल के करीब हैं, दिल के अजीज हैं। तो हो गया।
सो फ्रेंड्स, आज तो पता ही नहीं चला, बातों बातों में मेरी डिश बन के रेडी है। ये चलो इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। ज़रूर घर पे बनाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये लो थोड़ा धनिया भी डाल देते हैं इसके ऊपर, बहुत सुंदर लग रहा है गार्निश करके। अभी ये सर्व करने के लिए रेडी है।
লিখে পাঠাবেন আপনার বানাওয়াটা কিরকম হয়েছে আর আমার বানাওয়াটা কিরকম হয়েছে। আর চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করবেন, লাইক করবেন, কমেন্ট করবেন।